किसान भाइयों, हम पौधे को दूसरे ड्रिंचिंग में, रेडी फ़ीड में, हार्ड fertiliser में क्या दे सकते हैं? और दूसरा क्या देना चाहिए ताकि पत्ते की साइज़ बड़ी आए और प्लांट चलने लगे, उसके ऊपर हम बात करेंगे आज। और जो हमने स्प्रे किया था चार दिन पहले, उसकी वजह से ये पत्ता अभी नया खुलने लगा है और पौधा अभी चलने लगा है। और अभी हम दूसरा ड्रिंचिंग कर रहा है तो वो ड्रिंचिंग में हम क्या ले रहे हैं वो आपको दिखाएंगे। तो किसान मित्रों, मैं हूं श्रेयस पटेल और आप देख रहे हैं ट्रू Agriculture. रेडी फ़ीड में हमने क्या लिया है उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। ड्रिंचिंग में हमने लिया है दस के जी चौबीस चौबीस जीरो, जो हार्ड fertiliser आता है डालने के लिए खेत में, वो लिया है। एक के जी लिया है हमने जीरो जीरो पचास और दो के जी मैग्नीशियम सल्फेट और एक लीटर micronutrients और एक लीटर phosphoricacid लिया है। phosphoricacid लेने का कारण यह है कि जो हमने hardfertilizer लिया है वो घुलनशील हो जाए और पौधे का रूट जोन भी बढ़ेगा और पौधे को रेडी फीड मिल जाएगा। हमने जो स्प्रे किया था उसका रिजल्ट देख लो आप। हमने जो अभी ये ड्रिंचिंग लिया है वो वानस्पतिक विकास के लिए लिया है। अभी तीसरा ड्रिंचिंग हम सात दिन बाद करेंगे, वो उसका गठान और स्टैम्प बनाने के लिए ले लेंगे। और मैग्नीशियम सल्फेट लेने का कारण ये है, जो पोटेशियम रहता है उसका अपटेक बढ़ाने में मदद करता है और पौधे में जो ग्रीनरी नहीं आती है वो ग्रीनरी भी लाता है। और चौबीस चौबीस जीरो और जीरो जीरो पचास लेने का कारण यह है कि उसमें एनपीके की मात्रा आ जाती है और वानस्पतिक वृद्धि में अच्छा रहता है। तो किसान मित्रों, आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।